हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे बहुत ही यूनिक और इजी रेसिपी chilla sandwich. ये sandwich खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं और इसको बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। chilla sandwich बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बर्तन लेंगे और इसमें 1 कप बेसन डालेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको बिस्कर से अच्छे से हिलाएंगे और एक पतला सा घोल तैयार करेंगे। इसको हम लगातार हिलाएंगे ताकि इसमें किसी भी तरह का कोई लम्स ना पड़े और ये घोल एकदम स्मूथ बनकर तैयार हो।
जी देखिए फ्रेंड्स, घोल अब हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, 1/4 चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, 1/4 चम्मच इसमें हींग डालेंगे। हींग से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और इसमें कटा हुआ धनिया डालेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे।
अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें 1-2 चुटकी बेकिंग सोडा डालेंगे और इसको फिर से अच्छे से मिलाएंगे। अब ये हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हम एक नॉन स्टिक पैन लेंगे और इसको अच्छे से गर्म करने के बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो कर देंगे।
इसके ऊपर 1-2 चम्मच तेल के डालेंगे और इसको टिश्यू की हेल्प से इस तरह से फैलाते हुए साफ कर लेंगे।
अब हम इसके ऊपर अपना तैयार किया हुआ घोल डालेंगे और चम्मच की हेल्प से इसको पूरे पैन में फैला देंगे। इसको हम मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए और इसके किनारों में 1-2 चम्मच तेल कर डाल के इसको अच्छे से क्रिस्पी करेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि इसकी ऊपरली सतह ड्राई हो चुकी है और इसका रंग भी बदल चुका है। अब हम इसको पलटेंगे। पलटने के बाद इसके ऊपर 1 चम्मच मेयोनीज और 1 चम्मच टोमेटो केचप लगाएंगे और इसको अच्छे से इस पर फैला देंगे। इसके साथ ही 1 चम्मच पुदीने की चटनी इस पर अच्छे से फैला देंगे। इससे sandwich का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसके ऊपर कटे हुए पनीर के कुछ पीस रखेंगे और इसके ऊपर चाट मसाला डालेंगे। साथ ही इस पर बारीक कटी हुई बीटरूट, बारीक कटे हुए टमाटर और बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। इस फीलिंग से हमारा sandwich बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनेगा।
चिल्ला अब नीचे से भी अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये बहुत ही ईजिली फोल्ड हो जाता है, बिल्कुल भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती।
साइड्स को फोल्ड करने के लिए इस तरीके से पहले एक कटसा लगाएंगे और हाथों से इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कितनी सुंदर चिल्ला पॉकेट बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। अब हम फिर से पैन लेंगे और इस पर 1-2 चम्मच घी के डालेंगे। यहाँ पर मैंने 2 स्लाइस ब्रेड के लिए हैं और इनके किनारों को अच्छे से काट लिया है और इनको पैन में रखकर दोनों तरफ से अच्छे से सेक कर इसको क्रिस्पी कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम इसके sandwich बनाएंगे।
sandwich बनाने के लिए दोनों ही ब्रेड्स को हम एक प्लेट में रखेंगे और एक ब्रेड के स्लाइस पर हम ग्रीन चटनी लगाएंगे और इसको अच्छे से इस पर फैला देंगे। दूसरे ब्रेड पर हम रेड चटनी लगाएंगे। आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप इसकी जगह पर मेयोनीज और टोमेटो केचप का यूज़ कर सकते हो। अब हम इन दोनों ब्रेड स्लाइस के बीच अपनी तैयार की हुई चिल्ला पॉकेट रखेंगे और अपने हाथों से इसको अच्छे से प्रेस करेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारा chilla sandwich अब बनकर बिल्कुल तैयार है और ये दिखने में भी कितना सुंदर दिख रहा है और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अब हम इसको काट कर इसके पीसेस बनाएंगे।